हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर हम अपने फ़ोन में कॉन्टैक्ट में जाकर कोई भी कॉन्टैक्ट को डिलीट करते हैं तो डिलीट करते वक्त हमें इस तरीके का मैसेज आता है, Error while saving contact. या अगर आपने यूट्यूब पे कोई दूसरी वीडियो देखी होगी इसे डिलीट करने की, तो कॉन्टैक्ट डिलीट तो हो जाता है बट एक घंटे बाद या 24 घंटे बाद वो कॉन्टैक्ट वापस आ जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा कि ये कॉन्टैक्ट डिलीट हो जाएगा और वापस भी नहीं आएगा। तो मेरी वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप होम में आ जाए इस तरीके से। अब आपको फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना है और सिम कार्ड, सिम कॉन्टैक्ट नाम की इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लें। यहाँ पर अलाउ कर दे, इसको एक्सेस दे दे कॉन्टैक्ट का, और यहाँ पर आपके सिम के सारे कॉन्टैक्ट दिख जाएंगे। आपके सिम में जो जो कॉन्टैक्ट हैं सब नज़र आ जाएंगे और यहाँ पर आपके फ़ोन में जो कॉन्टैक्ट हैं वो आपके सारे नज़र आ जाएंगे। तो अगर आपका कोई कॉन्टैक्ट सिम में होगा, जो कॉन्टैक्ट आप डिलीट करना चाहते हैं सिम में है, तो यहाँ से डिलीट कर दें इस तरीके से, ठीक है, डिलीट हो जाएगा। अगर डिवाइस में है तो यहाँ से डिलीट कर दें इस तरीके से, तो ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा और कॉन्टैक्ट वापस भी नहीं आएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।